हाँ तो दोस्तों, मैं वेद, आज का हमारा टॉपिक है सरलीकरण, simplification. यह आपका सभी one day exam जैसे SSC, bank, group C, railways, high court, सभी one day exam में यहां से दो से तीन क्वेश्चन, कभी-कभी इससे भी अधिक क्वेश्चन यहां से आते हैं सरलीकरण से। याद रहे कि यह आपका सरलीकरण का lecture 2 है। lecture 1 का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। ट्रिकी मैथमेटिक्स प्रॉब्लम्स क्या होती हैं। बच्चे मुझसे ये कहते हैं कि सर हमें ट्रिक आता है, सर ट्रिक आता है हमें, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि जब एग्जाम होता है तो मैं उस ट्रिक को लगा नहीं पाता हूं सर। तो आखिर क्या कारण है? आपने ट्रिक तो सीखा, लेकिन ट्रिक को कैसे अप्लाई करते हैं, how to apply trick in exam. समय कम, क्वेश्चन करना रहता है, प्रेशर ब्रेन में बना रहता है बिल्कुल। तो कैसे ट्रिक को अप्लाई करें, तो आपको ट्रिक अप्लाई करना मैं सिखाऊंगा और बेसिक कंसेप्ट के साथ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं simplification मतलब सरलीकरण के lecture 2 में। तो सबसे पहले फॉर्मूला हमारा आता है, एक हमारा फॉर्मूला आता है कि a cube plus b cube, मतलब ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन इज इक्वल टू क्या होता है आपका। तो याद रखें ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन है तो आपका इसका फॉर्मूला आप एक ब्रैकेट में बड़े प्यार से लिखेंगे ए प्लस बी, लिख दिया a cube plus b cube is equal to, एक ब्रैकेट में आपने लिखा ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में आप क्या लिखेंगे a square plus b square minus A B. याद रहे, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, याद रखें a cube plus b cube मतलब ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन is equal to A plus B एक ब्रैकेट में, फिर a square plus b square minus A B. ये आपका पहला फॉर्मूला हो गया, ठीक। दूसरा फॉर्मूला आपका क्या होता है, ये प्लस है ये माइनस हो जाएगा, a minus a cube minus a cube minus b cube, ये देखो मतलब ए की घात तीन माइनस बी की घात तीन इज इक्वल टू, अब यहां पर क्या लिखोगे, ब्रैकेट में माइनस है तो आप यहां पर माइनस है तो यहां पर ए माइनस बी लिख देंगे, टेंशन खत्म। देखो मैथमेटिक्स को एंजॉय लेकर के पढ़ो, ए माइनस बी है इसलिए आपने यहां पे ए माइनस बी लिख दिया। अब दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, a square plus B square, ये माइनस ये प्लस हो जाएगा, प्लस ए बी। अब याद करने की ट्रिक, याद कैसे करते हैं ये होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए आपका कि इसको याद कैसे करते। देखो a plus A cube plus B cube वाले में क्या है, ये तो ए प्लस बी हो गया, दूसरे में ये माइनस ए बी है प्लस वाले में, और ए की घात तीन माइनस बी की घात तीन, अर्थात A cube minus B cube में एक ब्रैकेट में तो ए माइनस बी लिखा, दूसरे में जो आप लिखोगे ओवरऑल प्लस होगा, इधर माइनस ए बी इधर प्लस ए बी है। कई लोग डाउट में होते हैं तो डाउट नहीं करना, क्लियर होना चाहिए कंसेप्ट। तो अब हमारा तीसरा फॉर्मूला जो आपका बन के आता है वो हमारा तीसरा फॉर्मूला है, याद रखिए ये भी फॉर्मूले से क्वेश्चन आते हैं। तो हमारा दूसरा फॉर्मूला हो, तीसरा फॉर्मूला ये है, ये देखिए A cube plus B cube plus C cube, मतलब ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन प्लस सी की घात तीन is minus three A B C, minus three A B C is equal to किसके होता है, याद रखिए ट्रिकी है। तो अब आप क्या करेंगे, एक ब्रैकेट में लिखेंगे a plus B plus C, clear, a plus B plus C, थोड़ा सा ये छोटा करना पड़ेगा इसे, याद रखिए, तो बड़ा थोड़ा फॉर्मूला बनेगा ये आपका। ए क्यूब मतलब ए की घात तीन प्लस बी की घात तीन प्लस सी की घात तीन minus three A B C, A B C is equal to क्या होगा। अभी तो ये फॉर्मूला है, इसको अप्लाई कैसे करते हैं मैं आपको ये सिखाऊंगा। A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equal to, एक ब्रैकेट में क्या लिखेंगे आप, A plus B plus C, A plus B plus C, दूसरे ब्रैकेट में आपका क्या होगा, ए स्क्वायर कैपिटल में होगा, A square plus B square plus C square, लिख दिया आपने, तीन है ए बी सी, तो इसलिए पहले A plus B plus C, दूसरे में A square plus B square, B square plus C square minus A B, minus A B minus B C minus C A. Clear हो गया? देख लेना आपको A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ये आपका फॉर्मूला बन गया, तीन फॉर्मूले।
वन टू थ्री, ये थ्री फॉर्मूले हैं आपके। और चौथा फॉर्मूला भी लिख देते हैं, आपको पता है इसका A square minus B square, यहां पर A square minus B square है तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, एक ब्रैकेट में क्या लिखेंगे ए माइनस बी, दूसरे ब्रैकेट में क्या लिखेंगे ए प्लस बी। ठीक है, ये चार फॉर्मूले हो गए, आपको इसे कॉपी लेकर के लिख लेना है, क्लियर। और lecture 1 में मैंने आपको इसके ऊपर वाला फॉर्मूला कराया हुआ और बताया है कि उसको अप्लाई कैसे करते हैं, ठीक। तो आज मैं इसको सिखाऊंगा कि इसको अप्लाई कैसे करते हैं। क्वेश्चन बहुत ही बड़ा दिखेगा, आप कॉम्प्लिकेटेड होगा बहुत, आप टेंशन में होगे कि पता नहीं कैसे सॉल्व होगा, और कई तो गधों की तरह सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। तो logics, study in logic way कैसे पढ़ा जाए, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। पहला मैं क्वेश्चन आपको बनाता हूं, पहला क्वेश्चन मैं जो आपको बनाता हूं ये क्या होगा पहला क्वेश्चन, तो मैं इसे मिटा देता हूं, ये जगह घेर रहा आपका। पहला हमारा ये क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अगर क्वेश्चन में दिया गया हुआ है, ठीक, क्वेश्चन में दिया 525 घात 3 प्लस ऐसे 525 की घात 3 प्लस 1025 की घात 3 अपॉन, अपॉन 525 का स्क्वायर या 525, 525 गुणे 525 गुणे 500, सॉरी हाँ, प्लस, ये देखो क्वेश्चन तो मैं बना रहा हूं। अब यहां पर देखो ए 1025 गुणे 1025 माइनस 525 गुणे 1025 इज इक्वल टू क्या होगा। यह आपका SSC में पूछा गया ये क्वेश्चन आपका 525 का क्यूब प्लस 1025 का क्यूब अपॉन 525 गुणे 525 प्लस 1025 गुणे 1025 माइनस 525 गुणे 1025। अब क्वेश्चन, अब बच्चे डाउट में अप्लाई कैसे किया जाए, इसे कैसे इस ट्रिक को अप्लाई किया जाए, तो देखो यहां पर क्या करना पड़ेगा हमें। अब यहां पर देखो कि हमें यह देखना है कि ये किस फॉर्मूले को फॉलो करता है, किसी के कंडीशन को ये सेटिस्फाई करता है। देखो ये फॉर्मूला क्या हुआ, ये ए हुआ, ये ए हुआ तो इसका मतलब क्या हुआ, ए क्यूब प्लस ये क्या हुआ, देखो यहां पर ए क्यूब प्लस ये क्या हुआ हमारा, बोलो ये बी क्यूब हो गया। नीचे ये ए है, ए ए, तो इसका मतलब ये ए स्क्वायर हुआ, ये आपका बी है प्लस क्या हुआ हमारा ये बोलो बी स्क्वायर, और ये ए ये बी, इसका मतलब माइनस ए बी। ये आपका ये प्रारूप बनकर के तैयार हो गया ये। अब इसका फॉर्मूला क्या होता है, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, देखो अब A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होगा यहां पर देखो, A cube plus B cube is equal to, देखो वहां पर क्या है, लिखो आप यहां पर ए प्लस बी एक ब्रैकेट में लिखा आपने, दूसरे ब्रैकेट में A square plus B square minus A B upon A cube plus B cube formula लिख दिया। ए बराबर 525 है, अब बी बराबर बी बराबर 1025। नीचे देखो क्या है ये, A square plus B square minus A B, ठीक है। अब देखो ये कट गया, सेम सेम है, क्या बचा, क्या बचा आपका बोलो, A plus B, A plus B बच गया ये। अब ए क्या है यहां पर बोलो, ए प्लस बी, तो इसका मतलब आपका क्या आ गया 525 प्लस 1025, ठीक। आप इसे ऐड कर लें, आप इसे जब ऐड कर लेंगे तो आपका जो है कि, कि आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो 1025 और 525, 5 5 10, 2 2 4 1 5, और ये आपका क्या हो गया 5, और ये क्या होगा 1, आपका क्या आ गया हमारा 1550। ये आपका 1550 इसका आंसर आ गया आंसर। देखो ये तो मैंने यहां पर लगाया है, आपको सिखाया है ट्रिक, लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिस में आ जाओगे, जब आप इसको प्रैक्टिस में आ जाओगे तो करना क्या है, देखो जब आपको पता है ये, देखो यहां पर जब आपको पता है ये A cube plus B cube है तो आप डायरेक्ट फॉर्मूला लगाओगे, A cube plus B cube बराबर क्या होगा ए प्लस बी, और दूसरे में क्या होगा बोलो A square plus B square minus A B, clear. नीचे क्या होगा ये A square plus B square minus A B है, तो A square plus B square minus A B cut जाएगा यहीं पर, ए प्लस बी, ये ए प्लस बी आप ऐड कर दोगे यहां पर, ये देखो आपका आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को अप्लाई करते हो, सिंप्लीफाई कर सकते हो, सरलीकरण कर सकते हो। चलिए हम क्वेश्चन नंबर सेकंड में आते हैं।
क्वेश्चन सेकंड, ठीक है, क्वेश्चन टू, ठीक है। अब हम क्वेश्चन टू में आते हैं, तो क्वेश्चन टू को बनाता हूं मैं। देखो मैथमेटिक्स का असली मजा तब है जब आप क्वेश्चन बनाओ। ट्रिक से जब क्वेश्चन आपका सॉल्व करोगे, बनाओगे, तब वहां पर आपको डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो मैं आपको यहां पर ट्रिकी बेस से क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूं। तो अब यहां पर देखो क्या होगा, दूसरा फॉर्मूला अगर मैं बनाऊं, एक हजार पचास गुणे एक हजार पचास, देखते रहना क्वेश्चन, एक हजार पचास गुणे एक हजार पचास, ठीक है, गुणे एक हजार पचास माइनस नौ सौ पचास गुणे नौ सौ पचास गुणे नौ सौ पचास अपॉन, क्लियर करते रहना, ठीक है, एक हजार पचास गुणे एक हजार पचास प्लस नौ सौ पचास गुणे नौ सौ पचास प्लस एक हजार पचास गुणे नौ सौ पचास। तो आप कमेंट में इसका आंसर जरूर लिखना। देखते हैं अब आपको प्रारूप समझना है, इसका प्रारूप, ठीक है। जब आप इसका प्रारूप, ये देखो ये क्या हो गया, देखो ये, ये ए क्यूब हो गया, ये क्या हुआ बोलो बी है, ये क्या हुआ बोलो बी क्यूब, नीचे ये क्या है A square plus B square plus A B, ठीक है। तो ये देखो क्या फॉर्मूला बना हमारा, A cube minus B cube upon इधर क्या है बोलो ए स्क्वायर प्लस क्या बोलो बी स्क्वायर, ये क्या प्लस ए बी। अब फॉर्मूला बन गया। अब इसको जब आप अप्लाई करोगे, ठीक है, जब आप इसे अप्लाई करोगे कैसे करोगे, ये देखो A cube minus B cube. अब हमको ये फॉर्मूला पता होना चाहिए कि A cube minus B cube is equal to क्या होता है। मैंने क्या बोला था, A cube is equal to minus A cube minus B cube is equal to, एक ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, ए माइनस बी। क्लियर।
एक ब्रैकेट में आप क्या लिखेंगे, ए माइनस बी। फॉर्मूला मैंने आपको यहां पर इसीलिए मैं मिटा नहीं रहा हूं कि जिससे कि आप ये फॉर्मूला लिख लें। ए माइनस बी हो गया, दूसरे ब्रैकेट में क्या होगा देखो, A square plus B square plus A B, clear, upon नीचे क्या है बोलो, A square plus B square plus A B. ये देखो ऊपर से नीचे देखो, नजरों से नजरी मिलेंगी तो ये देखो ब्लू कलर से कटेगा, ये देखो कट गया ये, ठीक। तो जब ये कट गया आपका तो ये क्या बचा, ये आपका क्या बचा, ए माइनस बी, यही बचा ए माइनस बी। ए क्या है आपका, ए क्या है बोलो, ए कितना, एक हजार पचास, एक हजार पचास। बी क्या है, नौ सौ पचास माइनस नौ सौ पचास। एक हजार पचास में से नौ सौ पचास जाएगा तो क्या होगा, कितना आएगा भाई साहब, एक हजार पचास में से नौ सौ पचास गए, ठीक, आपका सौ रुपए आ जाएगा। ये देखो सौ आंसर आ गया आपका, ठीक ठीक। इस तरह से हम क्वेश्चन को अप्लाई करते हैं। मैंने ये दोनों क्वेश्चनों को कैसे अप्लाई करते हैं वो मैंने बता दिया। अब तीसरा है, तीसरा ठीक, देखो थोड़ा मैं इसको मिटा दे रहा हूं, ठीक, क्योंकि तीसरे फॉर्मूले को अप्लाई करने के लिए, समझाने के लिए, ट्रिक को समझाने के लिए हमें क्या चाहिए, स्पेस चाहिए, ठीक। तो अब यहां पर देखो फॉर्मूला यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, यहां पर क्या होता है देखो, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C minus three A B C is equal to, एक ब्रैकेट में क्या लिखेंगे जल्दी बताइए, A plus B plus C, दूसरे ब्रैकेट में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक। ये क्वेश्चन आ गया। अब इसको कैसे हमें क्वेश्चन में इस फॉर्मूले को ढूंढना है, ठीक है। अब देखिए इधर, ठीक, 500 प्लस 600 प्लस तीन सौ पचास। क्लियर? या और अप्लाई करते हैं इसे और कॉम्प्लिकेटेड बनाता हूं क्वेश्चन को। ए क्यूब मतलब क्या कहोगे आप भाई, 500 गुणे 500 गुणे 500, ठीक, क्वेश्चन आया हुआ ये, प्लस बी क्यूब प्लस 600 गुणे 600 गुणे 600 प्लस 300 गुणे 300 गुणे 300, ठीक, माइनस माइनस थ्री गुणे 500 गुणे 600 गुणे 300 अपॉन 500 गुणे 500 धन 600 गुणे 600 धन 300 गुणे 300, ठीक, माइनस माइनस 500 गुणे 600 माइनस 600 गुणे 300 माइनस 500 गुणे 300, ठीक। ये क्वेश्चन है, इसका मान ज्ञात करने के लिए पूछा है, ठीक, इसका मान ज्ञात करने के लिए, ठीक। अब आपको इस क्वेश्चन को देखते ही कई बच्चे बोलेंगे कि छोड़ दो, क्वेश्चन ही नहीं करना भाई, इतना लॉन्ग क्वेश्चन कैसे करूंगा, ठीक। तो आपको कुछ नहीं करना, इसमें एक्चुअली पेन भी नहीं उठाना पड़ता। ऐसे क्वेश्चनों में पेन को टच नहीं करना होता, टच, ठीक है। तो पहले तो यह पहचानना कि है क्या। देखो भाई साहब, ये क्या है, ए क्यूब, ये क्या है बी क्यूब, ये क्या है सी क्यूब, ये क्या है थ्री ए बी सी, नीचे ये क्या है ए स्क्वायर, ये क्या है बी स्क्वायर, ये क्या है सी स्क्वायर, ये क्या है ए बी, ये क्या है बी सी, ये क्या है सी ए, सी ए, ठीक है। अब आपको पता होना चाहिए कि A cube plus B cube, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला क्या है। इसका फॉर्मूला क्या है देखो, देखो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला क्या? A plus B plus C. क्या लिखेंगे आप? A plus B plus C एक ब्रैकेट में, दूसरे में क्या है? A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A upon A square plus B square plus C square जो लिखा हुआ है minus A B minus B C minus C A. Clear? अब देखो ये कट गया, सेम सेम कैंसिल आउट, ठीक है। इधर क्या बचा बोलिए? A plus B plus C, यही तो बचा। एक्चुअली इसमें पेन नहीं उठाना पड़ता हमको, जब ये पता है नीचे वाले पता तो हम डायरेक्ट आंसर निकाल देंगे कि ये, ये इससे कट जाएगा तो तीनों को ऐड करना है। जब आप प्रैक्टिस में आ जाओगे तो तीनों को ऐड ही कर दोगे। जब ये तीनों को आप ऐड करोगे इसका मतलब क्या होगा बोलो? 500 धन 600 धन 300, यही है, 6 5 11 3 1400, ठीक है। ये आपका आंसर आ गया 1400। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कैसे अप्लाई करना है। मैं अब आपको जो है कि क्वेश्चन लिख रहा हूं, आपको कमेंट में इसका आंसर बताना है, ठीक है। अब आपको मैं क्वेश्चन लिखते जा रहा हूं, आपको उसका आंसर बता देना है कमेंट में मुझे। क्वेश्चन वन देखिए, 525 की घात 3 धन 1030 की घात 3 अपॉन 525 गुणे पाँच सौ, पाँच सौ पच्चीस प्लस एक हजार तीस गुणे एक हजार तीस माइनस पाँच सौ पच्चीस गुणे एक हजार तीस, इसका आपको आंसर बताना है। दूसरा क्वेश्चन, ठीक है, दूसरा क्वेश्चन आपका आता है बाईस दशमलव पांच गुणे बाईस दशमलव पांच गुणे बाईस दशमलव पांच प्लस ग्यारह दशमलव दो पांच गुणे ग्यारह दशमलव दो पांच गुणे ग्यारह दशमलव दो पांच। देखो मैं बना रहा हूं क्वेश्चन और मुझे आंसर देखो झट से पता चल जाएगा, बस आप फॉर्मूला अप्लाई करो, आंसर निकालो, ठीक।
बाईस दशमलव पांच गुणे बाईस दशमलव पांच प्लस ग्यारह दशमलव दो पांच गुणे ग्यारह दशमलव दो पांच माइनस बाईस दशमलव पांच गुणे ग्यारह दशमलव दो पांच का मान क्या होगा। तीसरा क्वेश्चन आपका बत्तीस दशमलव पांच गुणे बत्तीस दशमलव पांच, बत्तीस है भाई साहब, गुणे बत्तीस दशमलव पांच माइनस बीस दशमलव पांच गुणे बीस दशमलव पांच गुणे बीस दशमलव पांच अपॉन बत्तीस दशमलव पांच गुणे बत्तीस दशमलव पांच प्लस बीस दशमलव पांच गुणे बीस दशमलव पांच प्लस बत्तीस दशमलव पांच गुणे बीस दशमलव पांच। ये आपके तीन क्वेश्चन हो गए। उसके बाद आपको एक क्वेश्चन और दे देता हूं, क्लियर हो गया ये, आप इसको लिख लेना और इसके बाद इसका आंसर कमेंट में जरूर देखना, जिससे कि मुझे भी पता चलेगा कि आप सीख रहे हैं और मुझे भी अच्छा लगेगा इस बात का। तो इससे जो है कि मुझे और अच्छा लगेगा, मैं और भी वीडियो आपको डालता हुआ चलूंगा। तो अब यहां पर देखो कि लिख लिया आपने, उसके बाद हम चलते हैं, ठीक है, ठीक। अगला हमारा वीडियो आता है, अगला question, question four. Question four में याद रखिए एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ ग्यारह प्लस एक सौ बारह गुणे एक सौ बारह गुणे एक सौ बारह धन एक सौ तेरह गुणे एक सौ तेरह गुणे एक सौ तेरह। कई बच्चे सोचेंगे कि सीरीज है कोई, लेकिन ट्रिक अप्लाई करो, ट्रिक। माइनस थ्री गुणे एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ बारह गुणे एक सौ तेरह अपॉन एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ ग्यारह प्लस एक सौ बारह का स्क्वायर प्लस स्क्वायर है, याद रखना। कई बच्चे सोचेंगे कि 112 का स्क्वायर का मतलब 112 गुणे 112 धन एक सौ तेरह गुणे एक सौ तेरह माइनस एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ बारह माइनस एक सौ बारह गुणे एक सौ तेरह माइनस एक सौ ग्यारह गुणे एक सौ तेरह का मान क्या होगा? ठीक है, ये आपका चौथा क्वेश्चन हो गया। अब आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, आप कमेंट में जरूर लिखना इसे, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो जरूर इसको अप्लाई करना। और उसके बाद एक हमारा फॉर्मूले पे, सिंपल फॉर्मूले पे आ सकता है कि 525 गुणे 525 गुणे 525 माइनस 400 गुणे 400 गुणे 400, ठीक, अपॉन 525 का स्क्वायर प्लस 400 का स्क्वायर माइनस 525 गुणे 400, ठीक, प्लस, ठीक है, इसका मान आपको बताना है, ठीक। तो आपको ये चीज पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको ये चीज पता है तो मजे ही हैं आपके, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, आप कमेंट भी इसे जरूर लिखना और इधे, इसे जो है अधिक से अधिक शेयर करना और लाइक करना ना भूलें। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.